Hello guys, welcome back to another video of TradeNvest Angel One API integration की सीरीज़ में ये दूसरा वीडियो है। इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि आप लोग ऑर्डर कैसे प्लेस कर सकते हो एंजल एपीआई की हेल्प से। सो, बिना कोई देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Let's start this video. So सबसे पहले हमने लॉगिन कर दिया था। लॉगिन कैसे किया था वो मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ, तो इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ उस चीज़ को। और लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको हिस्टोरिकल एपीआई हम लोग चेक कर लेते हैं। हिस्टोरिकल डेटा मान लीजिए हमको चाहिए 2024 तक का डेटा चाहिए मान लीजिए, और हमें चाहिए सेवन फोर, ओके, तो सात अप्रैल तक का डेटा चाहिए यहाँ पे। तो हम यहाँ पे जैसे इसको रन करेंगे तो हमें टोटल डेटा मिल जाएगा। ओके, तो आप जैसे ये रन कर रहा है अभी 2024 का डेटा हमें लेटेस्ट मिला है, और सबसे नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग 2024, ओके, तो ये शायद एक साल का ही डेटा रिटर्न कर रहा है, या फिर इसको हमें पांडास डेटा फ्रेम में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ओके, यहाँ पे आप पांडास डेटा फ्रेम चेक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपके पास डेटा, ओके, यहाँ पे मैं, यहाँ पे मुझे लग रहा है सिर्फ एक ही साल का डेटा यहाँ पे मिल रहा है आपको। टाइम फ्रेम यहाँ पे नहीं मांग रहा है, इंटरवल वन मिनट है, यहाँ पे वन मिनट की जगह पे हम लोग इसको वन डे करते हैं। ओके, तो वन डे कर दिया तो हमें यहाँ पे डेली डेटा मिल गया है, आप देख सकते हैं पाँच चार तीन दो ऐसे। ओके, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आप लोग डेटा फेच कर सकते हो। उसके बाद हमें चाहिए अब ऑर्डर प्लेस करने, तो ऑर्डर प्लेस करने के लिए यहाँ पे आपको ऑर्डर पैरामीटर्स डिफाइन करने होंगे। वैरायटी जो है वो नॉर्मल ऑर्डर है या फिर सीएनसी है या फिर एमआईएस है, वो सब आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। उसके बाद ट्रेडिंग सिंबल है जो हमने यहाँ पे लिया है S B I N equity, क्योंकि आज मार्केट क्लोज है तो हमारे पास स्क्रिप्ट मास्टर की डिटेल्स नहीं है। ओके, इसका टोकन है three zero four five. Transaction type हम क्या कर रहे हैं, बाई कर रहे हैं। एक्सचेंज हमारा एनएसई है, ऑर्डर टाइप लिमिट है, और इंट्राडे और प्राइस हमने डाल दी है लिमिट प्राइस 764। स्टॉप लॉस वगैरह कुछ नहीं डाल रहे हम। यहाँ पे जैसे ही हम इसको रन करेंगे तो यहाँ पे देखिए इसने ऑर्डर आईडी ऑर्डर प्लेस कर दिया है, और ऑर्डर आईडी जो है हमारी है वो है टू फोर ज़ीरो फोर समथिंग। अब हम ऑर्डर बुक को फैच करते हैं। ऑर्डर बुक देखेंगे यहाँ पे आप लोग, तो यहाँ पे आप ऑर्डर बुक फैच कर सकते हैं। उसके बाद एक और चीज़ है कि smart API में आपको और क्या-क्या फंक्शंस मिलते हैं। तो आप जैसे ही यहाँ पे smart API डॉट लिख के टैब प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको इसमें जो भी एक्स्ट्रा जो फंक्शंस हैं वो स्मार्ट ओके स्मार्ट ओके, तो जैसे ही आप टैब प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेगी, जैसे मतलब ऑर्डर बुक है, प्लेस ऑर्डर है, ऑप्शन ग्रीक्स हैं, प्रॉक्सीज है, put call ratio, refresh token वगैरह वगैरह। तो ये सारी चीज़ें भी आप लोग एक्सेस कर सकते हो यहाँ से। ओके, ट्रेड बुक जो है उसमें आपको ट्रेड्स की डिटेल मिलेगी। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे ट्रेड बुक को ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सारे ट्रेड बुक में अभी फ़िलहाल कोई डेटा नहीं है क्योंकि ट्रेड हुआ नहीं है एक्चुअली में।
तो जैसे ही हम अब ऑर्डर आईडी में, अब हम ऑर्डर आईडी ये जो आप देख सकते हैं ऑर्डर आईडी हमने यहाँ पे फैच करी है, यहाँ पे सारा डेटा है, ऑर्डर प्लेस नहीं हुआ, you are trying to place the order with a price which is outside circuit limit. Okay, ये हमको यहाँ पे रिजेक्ट रीज़न दे रहा है। ओके, जैसे इसको हम रन करेंगे तो यहाँ पे देखिए we are trying to place order with price which is outside circuit limit, ये हमको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है। उसके बाद हम यहाँ पे गेट ऑर्डर इन्फो का फंक्शन रन करेंगे और ऑर्डर आईडी हमारे पास ये है। अब हम ऑर्डर आईडी इसको फैच करेंगे तो यहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। जो हमारा ऑर्डर है वो रिजेक्ट हो गया क्योंकि हमारे जो angel one के अकाउंट में फंड्स जो हैं वो इनसफिशिएंट है। ओके, तो इस तरीके से आप लोग ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। यहाँ पे हम नॉर्मल ऑर्डर प्लेस करते हैं और मार्केट ऑर्डर प्लेस करते हैं। ओके, सेवन सिक्स फोर पे। तो जैसे ही आप इस ऑर्डर आईडी को फैच करेंगे तो यहाँ पे जैसे ही टू फोर कंट्रोल इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ एंड इस ऑर्डर आईडी में इसको प्लेस कर दिया। वैसे तो ऑलरेडी नई ऑर्डर आईडी प्लेस हो गई है। और जैसे ही कैट ऑर्डर स्टेटस में जाएंगे तो यहाँ पे ऑर्डर टाइप मार्केट दिखा रहा है और रिजेक्टेड दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप लोग ऑर्डर्स को मैनेज कर सकते हो angel one api की हेल्प से। और भी बहुत कुछ किया जा सकता है। यहाँ पे इंट्राडे है, यहाँ पे आप एन सी एन सी भी कर सकते हो या फिर और यहाँ पे जैसे बाय ट्रांजेक्शन बाय है तो यहाँ पे आप सेल भी कर सकते हो। सेल करना है मान लीजिए आपको तो सेल भी कर सकते हो। ओके, तो ऑर्डर चेंज हो जाएगा ऑटोमेटिकली। और यहाँ पे स्क्वायर ऑफ भी डाल सकते हो, स्टॉप लॉस भी डाल सकते हो और मॉडिफाई भी कर सकते हो आप ऑर्डर्स को। जैसे यहाँ पे हम करते हैं, मॉडिफाई करने की कोशिश करते हैं एक बार। मॉडिफाई ऑर्डर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोग जो नए ऑर्डर्स के जो पैरामीटर्स हैं वो यहाँ पे आपको पास करने होंगे। जैसे यहाँ पे आपने लिमिट ऑर्डर पास किया था तो इसको अब मार्केट में कन्वर्ट करना है तो वो पैरामीटर्स आप लोग यहाँ पे जैसे पास करोगे। जैसे मान लीजिए मेरे को ओके, तो ऑर्डर को जब आपको मॉडिफाई करना है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे इस तरह से रिक्वेस्ट प्लेस करनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे एक बार इस इस रिक्वेस्ट को यहाँ पे प्लेस करता हूँ। यहाँ पे ऑर्डर मॉडिफाई वाला जो ऑर्डर है उसकी रिक्वेस्ट यहाँ पे मैं प्लेस करता हूँ। नॉर्मल ऑर्डर है, हमारे पास ऑर्डर आईडी भी था तो वो मैं एक बार इसी ऑर्डर आईडी को कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे हम इस ऑर्डर आईडी को प्ले पेस्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ इसको रन कर लेते हैं एंड यहाँ पे हम लोग ऑर्डर आईडी नहीं चाहिए हमको, ऑर्डर ओके सो यहाँ पे जैसे इसको हम रन करेंगे तो हमें यहाँ पे रिस्पॉन्स मिल जाएगा सक्सेस। जो भी ऑर्डर आईडी में चेंज हुआ है वो सारा चेंज हमारा यहाँ पे हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोग ऑर्डर्स भी मॉडिफाई कर सकते हो और ऑर्डर्स कैंसिल करने का भी ऑप्शन है। यहाँ पे smart A P I dot cancel order का भी आपको फंक्शन मिलता है। तो मैं दिखाता हूँ वो कैसे होगा काम। यहाँ पे वैरायटी हमको चेंज करनी होगी तो मैं चेक कर लेता हूँ एक बार डॉक्यूमेंटेशन में, कैंसिल ऑर्डर में यहाँ पे ओके। तो इस तरीके से आपको कैंसिल ऑर्डर वैरायटी हमको नॉर्मल करना होगा।
तो यहाँ पे हमको ऑर्डर पैराम्स डालने होंगे। ओके, चलो नया, तो यहाँ पे हम इसी रिस्पॉन्स को कॉपी कर लेते हैं एक बार के लिए। तो यहाँ पे जैसे ही हम इसको कॉपी करेंगे, यार ऑर्डर मॉडिफिकेशन में हम इसको डाल देते हैं। यहाँ पे ऑर्डर आईडी ये है हमारा, एंड जैसे ही हम इसको रन करेंगे तो यहाँ पे फिर से ये हमें वैरायटी बता रहा है, क्योंकि जो हमारा जो ऑर्डर है वो ऑलरेडी हमने प्लेस किया ही नहीं है, क्योंकि मार्केट क्लोज है। तो यहाँ पे हमको एरर आ रही है, लेकिन ओपन मार्केट में एरर नहीं आएगी। जब हम ओपन मार्केट का वीडियो बनाएंगे तो उसमें हम लोग इसको फिर से एक्सप्लेन कर देंगे। सो, आपको मैंने बता दिया कि ऑर्डर कैसे प्लेस करने हैं और ऑर्डर को मॉडिफाई कैसे करना है, ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी इसमें डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आप वेब सॉकेट को कैसे एक्सेस कर सकते हो और लाइव कोड्स कैसे फैच कर सकते हो। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।